यहाँ पर मैंने इसको ओपन कर लिया है।
प्यार कर गए वो लोग और थे।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं youlikeelectronics। और दोस्तों, यहाँ पे आप एक एम्पलीफायर देख सकते हो। इस एम्पलीफायर को स्पेशल डिजाइन किया गया है 12 वोल्ट से चलने के लिए। बहुत लोगों को सिर्फ 12 वोल्ट से चलने वाला एम्पलीफायर चाहिए, वो भी पावरफुल, जिससे 8 से 10 इंची का दो स्पीकर बहुत ही ईजिली चल जाए। इस एम्पलीफायर से आप 8 से 10 इंची का दो स्पीकर बहुत ही ईजिली यूज कर सकते हो सिर्फ 12 वोल्ट पावर सप्लाई से। और इस एम्पलीफायर को आप car, bus, tractor, e rickshaw, जहाँ पे 12 वोल्ट का सोर्स हो वहाँ पे आप ऑपरेट कर सकते हो। और बहुत जगह ऐसे होते हैं कि सप्लाई का व्यवस्था नहीं होता है, सोलर रहता है, तो आप वहाँ पे भी जो है इसको यूज कर सकते हो। अगर आप इस एम्पलीफायर को लेना चाहते हैं तो इसका प्राइस क्या है आपको टाइटल में मेंशन कर दिया गया है। और इसको कहाँ से ख़रीदना है आपको डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप लिंक मिलेगा, आप वहाँ से परचेस कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये जो हमारा एम्पलीफायर है इसका फ्रंट लुक कुछ ऐसा है। मैं इसको ओपन करके भी दिखाऊंगा कि इसमें कौन सा बोर्ड यूज किया गया है, कौन सा बेस लेवल बोर्ड यूज किया गया है। तो फ्रंट लुक पर आप ऐसा देख सकते हैं, लेफ्ट साइड में दो वॉल्यूम मिलता है और राइट साइड में भी दो वॉल्यूम मिलता है। तो यहाँ पे ये जो हमारा वॉल्यूम है तो ये ऊपर वाला मेन वॉल्यूम है और नीचे वाला बैलेंस है। हालांकि यहाँ पे वॉल्यूम वन और वॉल्यूम टू लिखा हुआ है, देख सकते हैं, लेकिन इसमें मैंने इसको मेन वॉल्यूम रखा है और यहाँ पे इसको बैलेंस के लिए यूज किया है। उसके बाद यहाँ पे देखिए, ये जो हमारा ऊपर वाला नॉब है ये हमारा ट्रेबल के लिए है और ये हमारा बेस के लिए है। और इसमें हमारा जो ऑडियो पैनल यूज किया गया है दोस्तों, वो हमारा आहूजा टाइप का जो आता है वो यूज किया गया है, जो कि बहुत ही बढ़िया इसका ऑडियो आउटपुट होता है। तो आइए इसके बैक साइड में मैं आपको दिखाता हूँ। बैक साइड में आपको ज़्यादा कुछ मिलेगा नहीं, यहाँ पे आपको दो कनेक्टर मिल जाएंगे कुछ इस प्रकार के। और ये बहुत ही हैवी वायर इसमें लगे हैं। जैसे 12 वोल्ट का ये एम्पलीफायर है, ज़्यादातर लोग इसको बैटरी से ही चलाएंगे। और बहुत लोग ये कहेंगे कि मैं इसको एडेप्टर से चला सकता हूँ कि नहीं। तो देखिए दोस्तों, अगर एडेप्टर से आपको चलाना है तो 12 वोल्ट 5 से 10 एम्पियर का S M P S use करो, 1-2 एम्पियर से इसको कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। चलने को तो ये चलेगा, लेकिन साउंड का क्वालिटी बहुत ही ख़राब देगा। तो इस पर आप मैक्सिमम अगर एडेप्टर यूज करना चाहते हैं तो 12 वोल्ट 5 से 10 एम्पियर का जो एस एम पी एस आते हैं उसको यूज करें, ज़्यादा बेटर होगा। और इसमें स्पीकर आउटपुट में भी जो है बहुत ही बढ़िया कनेक्टर यूज किया गया है। और ये प्योर कॉपर का ये हमारा वायर है, तो ये वाला देखिए, ये एक चैनल के लिए हो जाता है, ये दूसरे चैनल का हो जाता है। तो ये जो हमारा एम्पलीफायर है 50 प्लस 50 वाट पर चैनल आउटपुट करता है। और इसमें जो हमारा एम्पलीफायर है वो ओरिजिनल टी पी इकतीस डी टू का है। मैं जब इसको ओपन करके दिखाऊँगा तो आपको अच्छे से पता चल जाएगा। तो इसमें आपको दो कनेक्टर मिल जाते हैं और इस, इसके साथ जो है ये मेल फीमेल वाला कनेक्टर मिल जाएँगे। जैसे देखिए मैंने टेस्टिंग के लिए यहाँ पे स्पीकर सॉकेट कनेक्ट कर रखा है। एक चैनल के लिए ये है, दूसरे चैनल के लिए ये है। मैं इसको ओपन करके दिखा देता हूँ कि इसके अंदर कौन सा एम्पलीफायर यूज किया गया है और कौन सा बीटी यूज किया गया है। यहाँ पर मैंने इसको ओपन कर लिया है और यहाँ पर मैं एक बात कहना चाहूँगा दोस्तों कि आप लोग कि बहुत लोगों को ये लगेगा कि इसका जो कैबिनेट है बहुत ही लो क्वालिटी का है, तो ऐसा नहीं दोस्तों, ये बहुत ही हैवी कैबिनेट है। इस कैबिनेट का जो थिकनेस है बहुत ही मोटा है, जो कि कहीं भी आप इसको लगाएंगे तो ये बहुत अच्छा से रहेगा, ये बिल्कुल ये टूटेगा फूटेगा नहीं, बहुत ही हैवी कैबिनेट यूज किया गया है। तो यहाँ पे देखिए खोलने के बाद इसमें बहुत ही कॉम्पैक्ट वायरिंग के साथ यहाँ पे जो है इसको बनाया गया है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए ये जो हमारा एम्पलीफायर बोर्ड है ये हमारा रेड एडिशन में है, जो कि बहुत अच्छा वर्क करता है और इसमें ओरिजिनल टी पी ए इकतीस सोलह D two I C use किया गया है। उसके बाद यहाँ पे देखिए ये जो हमारा दो डायोड लगे हुए हैं, जैसे अगर कोई बंदा बहुत बड़ा बैटरी से चला रहा है, जैसे 12 वोल्ट दो सौ एम्पियर ढाई सौ एम्पियर का बैटरी होता है, तो वहाँ पे क्या होता है कि पावर सप्लाई देने से यहाँ पे ज़्यादा एम्पियर आउटपुट नहीं करने देता है। यहाँ पे ये जितना एम्पियर का ये डायोड लगा होता है 10 एम्पियर का, तो 10 से 20 एम्पियर यहाँ पे आउटपुट होता है। हालांकि यहाँ पे दो डायोड है, दोनों पैरेलल में है, तो यहाँ से आपको 20 एम्पियर आउटपुट मिलता है, जो कि इस एम्पलीफायर के लिए बहुत ही अच्छा है। प्रोटेक्शन का भी काम करता है, जैसे अगर आपने इसमें उल्टा सप्लाई दे दिया तो ये हमारा वर्क नहीं करेगा। और जैसे बड़ा बैटरी है वहाँ पे तो वो ज़्यादा एम्पियर का होता ही है, तो वहाँ पे भी जो है ये इस डायोड के थ्रू कम एम्पियर आगे पास होने देता है। तो 12 वोल्ट डीसी जब यहाँ पे इनपुट होता है तो इस एम्पलीफायर सेक्शन में डीसी बूस्टर लगा हुआ है, जो कि यहाँ पे लगभग 20 से 24 वोल्ट के आसपास यहाँ पे इसको बूस्ट करके देता है 12 वोल्ट इनपुट पे। और ये हमारा 50 वाट प्लस 50 वाट आउटपुट करता है। ये हमारा स्टूडियो एम्पलीफायर है। उसके बाद यहाँ पे देखिए ये जो हमारा बीटी बोर्ड यूज किया गया है ये भी बहुत ही अच्छा यूज किया गया है, जो कि एल एम तीन सौ चौबीस आई सी इसमें लगा हुआ है और सभी कैपेसिटर जो है कैल्ट्रॉन के हैं। तो इसमें जो है दो टाइप के आते हैं इस बीटी बोर्ड में, आपको नॉर्मल जो कैपेसिटर होते हैं वो और एक अच्छी क्वालिटी के जो हमारा कंपोनेंट होते हैं वो, तो दोनों में रेट का भी जो है फ़र्क हो जाता है और दोनों में साउंड का क्वालिटी भी फ़र्क होगा ही अगर कंपोनेंट का फ़र्क है तो। और उसके बाद यहाँ पे देखिए ये हमारा आहूजा टाइप का पगड़िया का ये ऑडियो मॉड्यूल लगा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं।
तो इस प्रकार से ये एम्पलीफायर हमारा काम करता है। फिर से मैं पैक कर लेता हूँ और उसके बाद एक बार मैं आपको साउंड टेस्ट करके दिखा देता हूँ कि ये हमारा किस प्रकार से काम करता है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने इसको एक कवर को लगा दिया है। तो इसके बाद मैं यहाँ पे स्पीकर को कनेक्ट कर लेता हूँ। तो देखिए इसके कनेक्टर पे मैंने यहाँ पे ये स्पीकर सॉकेट लगा दिया है। इस दोनों चैनल पे मैं कौन सा स्पीकर यूज करने वाला हूँ आप डिस्प्ले पर देख सकते हैं। इस पे मैं ये दोनों स्पीकर यूज कर रहा हूँ, जो कि ये दोनों हमारा सोनी का है और ये लगभग 130 वाट प्लस 130 वाट आप इसको बोल सकते हो। और ये वाला स्पीकर बहुत ही अच्छा वर्क करेगा। तो इस दोनों पे मैं स्पीकर का कनेक्शन कर लेता हूँ। स्पीकर का मैंने कनेक्शन कर दिया है। उसके बाद मैं इसमें जो पावर सप्लाई देने वाला हूँ दोस्तों, ये जो हमारा सात एम्पियर का बैटरी होता है, इससे मैं इसको ऑपरेट करने वाला हूँ। तो आइए मैं यहाँ पे पावर सप्लाई देने के लिए इस कनेक्टर को यहाँ पे लगा देता हूँ और इसको बैटरी के साथ मैं यहाँ पे कनेक्शन कर लेता हूँ।
Welcome to Gold Luck Audio. FM mode.
यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने पावर सप्लाई दे दिया है और यहाँ पे इस ऑडियो पैनल में हमारा ये एफएम अभी चालू है और यहाँ पे एक पावर एलईडी भी मिल जाता है। जैसे आप इसमें पावर सप्लाई देते हो ये ग्लो करने लगता है। और ये देखिए, ये हमारा ये हमारा मेन वॉल्यूम हो गया, ये हमारा ये बैलेंस के लिए है। तो आप देख सकते हैं किस प्रकार से बैलेंस करता है।
Line in mode. Bluetooth mode. FM mode.
तो आइए दोस्तों, इसमें मैं सॉन्ग को प्ले करता हूँ।
प्यार कर गए वो लोग और थे।
जूली जूली जूली, तू लड़की नहीं मामूली, तुझको पाने की खातिर चढ़ जाऊँगा मैं सूली।
अरे ओ मजनू के नाना अच्छा लगता है।
का सपना
सच्चा लगता है।
तू जो करीब है।
तो दोस्तों यहाँ पे आपने देखा कि ये जो हमारा एम्पलीफायर है काफ़ी बढ़िया से काम कर रहा है, इसका साउंड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे मैं एक बात कहना चाहूँगा दोस्तों कि एम्पलीफायर ही बढ़िया होना ज़रूरी नहीं है, एम्पलीफायर के साथ स्पीकर भी बढ़िया होना ज़रूरी है। अगर आपका स्पीकर सही है और एम्पलीफायर ठीक नहीं है फिर भी आपको अच्छा आवाज़ नहीं सुनाई देगा। अगर एम्पलीफायर अच्छा है और स्पीकर ख़राब है, ऐसे कंडीशन में भी आवाज़ अच्छा नहीं लगेगा। तो ये थोड़ा स्पीकर और एम्पलीफायर के ऊपर भी डिपेंड करता है कि कैसा आप यूज कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने एम्पलीफायर तो यही यूज किया है और स्पीकर में जो आपको दिखाया है सोनी वाला, जो अभी आप डिस्प्ले पर देख सकते हो, वो यूज कर रहा हूँ। और इसका जो साउंड का परफॉर्मेंस है काफ़ी बढ़िया है। हो सकता है कि रिकॉर्डिंग के दौरान साउंड ऐसा सुनाई ना दे रहा हो जो आपको ऐसा लगे कि ये बहुत ही बेकार साउंड है, क्योंकि रिकॉर्डिंग के दौरान जो रियल साउंड होता है वो रिकॉर्ड नहीं हो पाता है। लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि आपको अच्छा साउंड प्रोवाइड कर सकूँ। अगर आप इस एम्पलीफायर को लेना चाहते हैं तो इसका परचेस लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से परचेस कर सकते हैं। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।